सूक्ष्मजैविक विकरे माइक्रोबायल एंजाइम्स। सूक्ष्मजीव विविध तरह के प्रकीर्ण्व बनाते हैं। विशिष्ट प्रकीर्ण्व बड़े पैमाने पर बनाए जाते हैं और पर्यावरण में उत्सर्जित किए जाते हैं। इन्हें एक्सो एंजाइम कहते हैं। इनका इस्तेमाल व्यावसायिक उत्पादन में, खाद्य और स्वास्थ्य उद्योगों में, जैसे धोबीघर और वस्त्र उद्योगों में होता है। उदाहरणार्थ, सूक्ष्मजैविक प्रोटेजिस, अमाइलेजिस और लाइपेजिस बहुत सारे डिटर्जेंट में होता है। ये प्रकीर्ण्व अन्न के, खाने के और अन्य जैविक पदार्थों के कपड़ों पर लगे दाग निकालने में मदद करते हैं। वे उन पॉलीमर को पानी में घुलने वाले घटकों में बदलते हैं जो कपड़े धोते हुए निकल जाते हैं। मुख्य उत्पादक सूक्ष्मजीव बैसिलस लाइकेनिफॉर्मिस है। बाकी व्यावसायिक उत्पादन होने वाले महत्वपूर्ण प्रकिण्व अमाइलेजिस और ग्लूकोअमाइलेजिस है, जो स्टार्च संपन्न पदार्थ जैसे मक्का, गेहूं या आलू उनसे ग्लूकोज उत्पादन में इस्तेमाल होते हैं। ग्लूकोज को दूसरे प्रकिण्व से ग्लूकोज अमाइसोमरेजिस से फ्रुक्टोज में बदला जाता है। फ्रुक्टोज शक्कर से कई ज्यादा मीठा होता है। इस अंतिम उत्पादन को हाई फ्रुक्टोज सिरप कहते हैं। यह हाई फ्रुक्टोज सिरप व्यापक तौर से खाद्य उद्योग में शीतपेय, रस और बहुत सारे उत्पादनों को मीठा बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। कुछ अन्य उदाहरण हैं। इन्वर्टिजीज यीस्ट का इस्तेमाल करके बनाए गए स्यूक्रोज को हजम करने वाले प्रकीर्ण्व नरम कैंडी बनाने के लिए, कवक से बना रेनिन चीज बनाने में, जीवाणु से बनने वाले डीएनए पॉलीमरेजिस फॉरेंसिक में, पेक्टिनेजिस और सेल्यूलेजिस को फलों के रस को साफ करने में। सूक्ष्म जैविक पेय सामान्यतः परिचित मद्यपेय वाइन और बियर है। विविध फलों के गूदे, ज्यादातर अंगूर को किण्वन करके वाइन बनाई जाती है। अलग अलग अनाज के किण्वन करने से बियर बनाया जाता है। इन दोनों प्रक्रियाओं में अलग जाति के सूक्ष्मजीव इस्तेमाल किए जाते हैं। Saccharomyces cerevisiae, Saccharomyces ellipsoideus, Saccharomyces rouxii जैसे यीस्ट। इनके अलावा कई लैक्टिक अम्ल जीवाणु भी दर्जेदार वाइन बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका लेते हैं।